Guys welcome back to my YouTube channel Trading with Priyanka kashyap। अगर आप अपनी चार्ट एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट आवर्स के दौरान जो कुछ भी बनता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि मॉर्निंग में हमने आपको सभी इंडेक्सेस के इंपॉर्टेंट लेवल्स यहाँ पर बता दिए थे। Then fin nifty की हमने आपको कंसोलिडेशन रेंज बताई थी और आपको बता दिया था कि हमारी इसके ब्रेक होने पर एंट्री आएगी। bank nifty में भी हमारी सेम यही रेंज थी और उसके बाद हमने उसी के बेसिस पर आपको यहाँ पर एक कॉल पोजीशन दी थी। nifty में भी हमने आपको मॉर्निंग स्टार candlestick pattern बताया था और आप देख सकते हैं ये कॉल पोजीशन जब हमारी एक्टिव हुई थी देन ये कितनी ज़्यादा यहाँ से अपसाइड गई थी। इसके बाद भी हमारी काफ़ी ज़्यादा अपसाइड थी। Then bank nifty में हमने बता दिया था कि गैप एरिया है और ये हमारी रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है। अगर इसके अपसाइड ब्रेक हुई ये ट्रेंड लाइन और होल्ड हुई देन हमें अच्छे एक मूव देखने को मिलेगा, लेकिन मार्केट ने यहीं से हमारा डाउन साइड मूव दिया था। उसके बाद देखें तो हमने आपको nifty की इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन बताई थी और मार्केट ने आज इसी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन की काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट की है। यहीं से मार्केट में हमारी सेलिंग थी। ओवरऑल वैसे तो nifty हमारी आज यहाँ पर कंसोलिडेशन थी। सेंसेक्स भी हमने आपको बताया था कल जिस तरीके से वीडियो में कि मार्केट हमारी यहाँ पर गैप अप ओपन हुई थी, लेकिन उसके बाद सारा दिन सेंसेक्स हमारा सिर्फ 73,400 से लेकर 73,150 के बीच में ही यहाँ पर रेंज बाउंड था और जब इसका ब्रेक हमें डाउन साइड देखने को मिला तो थोड़ा सा ही हमारा यहाँ से मूव आया था। लेकिन आपको पता है कि प्रीमियम फास्ट के होते हैं तो मार्केट में इतना अच्छा मूव हमें यहाँ पर सेंसेक्स में आज देखने को नहीं मिला है। Then nifty में ट्रायंगल पैटर्न हमने आपको यहाँ पर भेजा था और आप देख सकते हैं कि मार्केट ने आज मॉर्निंग से ही इस रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन का काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट की थी और इस ट्रायंग इस ट्रायंगल पैटर्न का हमारा आज काफ़ी ज़्यादा फॉलो हुआ है। लास्ट में मार्केट ने 315 के बाद इसका मूव ब्रेक हमें यहाँ से डाउन साइड देखने को मिला था। यानी जो कुछ भी मार्केट आवर्स के दौरान बनता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देते हैं, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आप भी हमारे चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि हम मिड कैप में कैसे ट्रेड करके चलेंगे, क्योंकि मंडे को हमारी मिड कैप की वीकली Expiry होती है। पहले बात करते हैं मिड कैप के हम इस डेली टाइम फ्रेम के चार्ट की। तो लास्ट टाइम भी हमने आपको ये चैनल यहाँ पर बताया था कि अप साइड से चैनल हमारा रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, डाउन साइड से सपोर्ट का हमारा काम कर रहा है। जब जब मार्केट इस ट्रेंड लाइन की रिस्पेक्ट कर रही है देन वहीं से हमें सेलिंग देखने को मिल रही है, और डाउन साइड से जब इस ट्रेंड लाइन की रिस्पेक्ट कर रही है तो हमें एक बाइंग यहाँ से देखने को मिल रही है। तो अगर आज की भी बात करें तो मार्केट ने एग्जैक्ट इसी रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन का यहाँ पर रिस्पेक्ट किया और यहीं से एक बेरिश पैटर्न बनाया कि जो कि शूटिंग स्टार है। अगर उसे प्रीवियस भी देखें तो मार्केट से यहीं से हमारी एक रेड कैंडल थी और यहाँ भी देखें तो यहीं से रेड कैंडल थी, यहाँ से भी देखें तो हमारा hanging man candlestick pattern था और यहाँ से भी हमारी एक बेरिश कैंडल थी। तो आज भी हमारा shooting star candlestick pattern बना है। अगर मंडे को मार्केट ने इसके लो को ब्रेक कर दिया तो ये पैटर्न हमारा एक्टिव हो जाएगा और इसको जो हमारा ये लेवल निकल कर आ रहा है ये 11,000 का हमारा लेवल है। तो 11,000 के डाउन साइड अगर मार्केट यहाँ पर होल्ड होती है तो देन आपको एक सेलिंग देखने को मिलेगी।
और उसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट हमारा रहेगा वो टेन थाउजेंड यहाँ पर नाइन हंड्रेड का और then ten thousand eight hundred का, ये हमारे लिए हमारे नेक्स्ट टारगेट रहेंगे। लेकिन अगर फ्लैट मार्केट ओपन हो जाती है और फ्लैट ओपन होने के साथ इस मॉर्निंग इस हमारा जो शूटिंग स्टार candlestick pattern अगर इसके हाई को ब्रेक कर देती है तो देन मार्केट में आपको फिर से एक अपसाइड मूव देखने को मिलेगा। वैसे हम काफ़ी टाइम से नोटिस कर रहे हैं कि एक्सपायरी के दिन जो है हमारा मिड कैप काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कंसोलिडेट हो जाता है, उसके अंदर कोई मूवमेंट यहाँ पर नहीं होता है। लेकिन मंडे को जो हम लेवल्स बता रहे हैं उसके बेसिस पर हम यहाँ पर अपनी पोजीशन को बनाकर चलेंगे। अगर इसके वीकली टाइम फ्रेम की भी बात करें तो आप देख सकते हैं कि हमने आपको ये हर बार बताते हुए आ रहे हैं कि मार्केट ओवरऑल तो यहाँ से अप ट्रेंड में ही ट्रेड कर रही है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट का जो ट्रेंड है हमारा मिड कैप का वो सिर्फ अप ट्रेंड ही है। इंट्राडे में हमारे यहाँ पर सेलिंग देखने को मिलती है, but next to next day market यहीं से रिकवरी करके अपसाइड हमारा मूव यहाँ पर देती है। तो अभी इसके हमारे डाउन साइड के कोई भी यहाँ पर चांस नहीं है मिड कैप के कि मार्केट यहाँ से डाउन साइड आएगी। अगर जो लॉन्ग पोजीशंस बनाना चाहते हैं वो यहाँ से अपनी सी बाय करके ही चलेंगे, क्योंकि मार्केट में जितनी ज़्यादा सेलिंग आती है उतने ही वो यहाँ से रिकवर भी कर जाती है। तो चलिए फिर अब इसके इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट के बारे में जान लेते हैं कि हमारे लिए क्या निकल कर आ रहे हैं। लिए जो सबसे पहले फर्स्ट रेजिस्टेंस का लेवल काम करेगा वो इलेवन थाउजेंड यहाँ पर सेवेंटी टू का रहेगा, देन इलेवन थाउजेंड वन हंड्रेड यहाँ पर सिक्सटीन का रहेगा, then eleven thousand one hundred sixty का। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हमारे यहाँ पर रेजिस्टेंस निकल कर आएंगे। अगर अपने सपोर्ट की बात करें तो वो हमारे लिए निकल कर आएगा इलेवन थाउजेंड ट्वेंटी नाइन का, देन ten thousand nine hundred ninety six का, then ten thousand nine hundred forty nine का, then ten thousand nine hundred ten का। ये आपके लिए हमारे इंपॉर्टेंट यहाँ पर सपोर्ट निकल कर आएंगे। अब बात करते हैं कि आपको यहाँ पर ट्रेड कैसे लेकर चलना है कि अगर मार्केट हमारी यहाँ पर फ्लैट ओपन हो जाती है, यानी इस जोन में इलेवन थाउजेंड ट्वेंटी नाइन से लेकर इलेवन थाउजेंड सेवेंटी टू के बीच में कहीं पर ओपन होती है, अगर वो इसका ब्रेक डाउन साइड करती है तो आप देख सकते हैं कि बीच में गैप भी है, तो मार्केट यहाँ का हमारा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ले सकती है, यानी थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स का अगर एग्जैक्ट की बात करें तो साइकोलॉजी लेवल की बात करें तो इलेवन थाउजेंड, तो यहाँ का मार्केट अगेन आपको सपोर्ट लेती हुई नजर आएगी। और यहीं से अगर वो कोई बुलिश पैटर्न बना देती है तो देन आप यहाँ से अपनी बाइंग पोजीशन बनाकर चलेंगे, क्योंकि ये हमारे लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का यहाँ पर काम करेगा। तो इसके अपसाइड और डाउन साइड ही आपको यहाँ पर एक अच्छी बेस्ट जीरो टू हीरो आपकी ट्रेड यहाँ पर निकल कर आएगी। लेकिन हाँ, अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाती है फिर देन हम एक प्राइस एक्शन का वेट करेंगे और उसके हिसाब से हम यहाँ पर अपनी ट्रेड को प्लान करके चलेंगे। लेकिन हमें जो सबसे बेस्ट ट्रेड लगेगी कि वो मार्केट यहाँ पर इलेवन थाउजेंड तक आए और यहीं से कोई बुलिश पैटर्न बनाए, देन वो यहाँ से अपसाइड जाए। क्यों? क्योंकि आप देख सकते हैं कि इलेवन थाउजेंड हमारे लिए कितना स्ट्रॉन्ग यहाँ पर रजिस्टेंस था और जब इसका ब्रेक हुआ देन हमें एक अच्छा मूव यहाँ पर देखने को मिला और ये हमारे एक स्ट्रॉन्ग रजि सपोर्ट हमारा लेवल है इस टाइम के लिए इलेवन थाउजेंड। तो इसका मार्केट यहाँ पे अगेन रीटेस्ट कर सकती है। वैसे तो हम सब कुछ आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट कर ही देंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो please subscribe my YouTube channel और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.